नमस्कार, Newstrack के वाई फैक्टर में आपका स्वागत है। मैं हूं योगेश मिश्र। इन दिनों bageshwar dham के बाबा धीरेंद्र कृष्ण सुर्खियों में है। कोई इन्हें ढोंगी और अंधविश्वास फैलाने वाला बता रहा है, कोई इन्हें भगवान का अवतार बता रहा है। गुरु जी के सामने लोगों की लाइन देख करके कहा जा सकता है कि गुरु जी इन दिनों नाम कमाने में किसी से पीछे नहीं है। उन्होंने अपने पुराने तमाम गुरुओं को पीछे छोड़ दिया है। यही नहीं, जिस तरह बाबा लोगों की दिक्कतें दूर कर रहे हैं, लोगों को आकर्षित कर रहे हैं, लोगों के बारे में सब कुछ बिना पूछे जांचे बता दे रहे हैं, इससे बाबा का न केवल संसार बढ़ रहा है बल्कि बाबा के फॉलोअर्स भी बढ़ रहे हैं। सोशल मीडिया पर इसे देखा और पढ़ा जा सकता है कि कितनी तेजी से बाबा के चाहने वालों की संख्या बढ़ रही है। ऐसे में जानना जरूरी हो जाता है कि आखिर बाबा का नया अवतार bageshwar dham और धीरेंद्र कृष्ण हैं कौन। bageshwar dham मंदिर दरअसल मध्य प्रदेश के छतरपुर में गड़ागंज गांव में है। यह बालाजी हनुमान का मंदिर है। धीरेंद्र शास्त्री इसी मंदिर के महंत हैं। धीरेंद्र कृष्ण का जन्म 4 जुलाई उन्नीस सौ छियानवे को हुआ। उनका जन्म का नाम धीरेन्द्र कृष्णा गर्ग है। बाद में उन्होंने अपना नाम धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री कर लिया। उनकी मां का नाम सरोज गर्ग और पिता का नाम करपाल गर्ग है। उनके दादा भगवान दास गर्ग एक संत थे जो पास के ही निर्मोही अखाड़े से जुड़े हुए थे। कहा जाता है कि धीरेंद्र कृष्ण ने अपना बचपन बहुत गरीबी में गुजारा है। उनका पूरा परिवार मिट्टी के घर में रहता था। उन्होंने गांव के ही स्कूल से अपनी पढ़ाई शुरू की थी। बाद में उन्होंने बीए किया। आर्थिक तंगी के चलते उन्हें पढ़ाई बीच में ही छोड़नी पड़ी थी। उनके पिता पुजारी के रूप में मिली अपनी आमदनी से ही पूरे परिवार का खर्चा चलाते थे। धीरेन्द्र के छोटे भाई शालिग्राम गर्ग भी बागेश्वर महाराज को ही समर्पित हैं। धीरेन्द्र शास्त्री ने 11 साल में ही अपने पुश्तैनी पूजा पाठ का काम शुरू कर दिया था। उनकी एक बहन भी है। उनकी नेटवर्थ आज की तारीख में तकरीबन 20 करोड़ रुपए आंकी जा सकती है। धीरेन्द्र शास्त्री अपने दादा गुरुजी महाराज के उत्तराधिकारी हैं, जो एक सिद्ध संत थे। कहा जाता है कि गड़ागंज गांव में स्थित हनुमान जी का मंदिर सैकड़ों साल पुराना है। उन्नीस सौ छियासी में इस मंदिर का रेनोवेशन कराया गया। इसके बाद उन्नीस सौ सतासी के आसपास वहां पर एक साधु का आगमन हुआ, जिनको बाबा सेतुलाल जी महाराज के नाम से जाना जाता था। ये चित्रकूट से दीक्षा लेकर आए थे। इनको भगवान दास जी महाराज के नाम से भी जाना जाता था। धीरेन्द्र शास्त्री इन्हीं के पौत्र हैं। उन्नीस सौ नवासी में उन्होंने बागेश्वर मंदिर में एक विशाल महायज्ञ का आयोजन किया। दो हज़ार बारह में bageshwar dham में श्रद्धालुओं की समस्याओं के निवारण के लिए दरबार लगना शुरू हुआ और धीरे-धीरे भक्तगण जुड़ने लगे। bageshwar dham के बाबा धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री अपने कथा के बीच में ही लोगों की समस्याएं सुनने लगे। वह भूत प्रेत से लेकर के निजी जिंदगी की समस्याओं तक को न केवल सुनते हैं बल्कि उनका निवारण भी कर देते हैं। बाबा के अनुयायियों का दावा है कि बाबा न केवल लोगों की समस्याएं अपने आप जान जाते हैं बल्कि उनका समाधान भी उन्हें बता देते हैं। लेकिन बाबा का कहना है कि उनका काम लोगों की अर्जियों को बालाजी महाराज तक पहुंचाने का ही है, जिन्हें सुनकर भगवान समस्याओं का समाधान देते हैं। इन्हीं दावों को नागपुर की अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति ने चुनौती दी। यहीं से विवाद की शुरुआत हुई। अंधविश्वास का विवाद सामने आने के बाद धीरेन्द्र शास्त्री ने सफाई पेश की, कहा कि वो अपने दरबार में किसी को बुलाते नहीं है, लोग स्वतः उनके दरबार में आते हैं। वह तो लोगों की अर्जियों को सिर्फ भगवान के सामने रखने का माध्यम भर है। हाल के वर्षों में धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने सोशल मीडिया पर अपने भक्तों के बीच बहुत लोकप्रियता हासिल की। बागेश्वर धाम में हर मंगलवार और शनिवार को लोगों का जमावड़ा होता है। वहां पर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री हनुमान का नाम लेकर के अपने चमत्कार दिखाते हैं, बताते हैं कि उनके पास जो कुछ है वह सब हनुमान जी के नाते हैं और हनुमान जी ही लोगों की समस्याओं को दूर करते हैं, हनुमान जी ही उन्हें प्रेरित करते हैं। वह हमेशा दावा करते हैं कि लोगों को जो आशीर्वाद देते हैं वो हनुमान जी का ही दिया हुआ है। धीरेन्द्र कृष्ण खुद इस बात को इनकार करते हैं कि उनके पास कोई अलौकिक शक्ति है। हालांकि वो यह कहने में कोई गुरेज नहीं करते हैं कि उन्हें हनुमान जी की तरफ से निर्देश दिया जाता है, तभी वह कोई भी काम करते हैं। धीरेन्द्र शास्त्री अक्सर हिंदुओं से दरगाहों और चर्चों में जाने से परहेज करने और सनातन धर्म के प्रति सच्चे रहने का आग्रह करते हैं। धीरेन्द्र शास्त्री हमेशा एक छोटी गदा लेकर चलते हैं। उनका कहना है कि इससे उन्हें हनुमान जी की शक्तियां मिलती रहती हैं। वो हनुमान जी की आराधना करने के लिए लोगों को प्रेरित भी करते हैं। बागेश्वर धाम पहुंचने पर श्रद्धालुओं को रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। यहीं से टोकन मिलता है। टोकन मिलने के बाद श्रद्धालुओं को अपना नाम, स्थान व मोबाइल नंबर देना होता है। रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद फरियादी को बालाजी अर्थात हनुमान जी व महादेव शिव को अर्जी लगानी होती है। अगर आप बागेश्वर धाम जाएं तो काले और लाल रंग के कपड़ों में बंधी हुई ढेर सारी पोटलियां दिखेंगी। इन पोटलियों में ही लोग अपनी अपनी अर्जियां लगा करके वहां बांध देते हैं। कहा जाता है कि काले रंग की पोटली में जो अर्जियां लगाई जाती हैं वो भूत प्रेत और बाहरी बाधा से संबंधित होती हैं। लाल रंग की पोटली में जो अर्जियां होती हैं वो निजी समस्याओं से जुड़ी हुई होती हैं। अर्जी बांधने के बगल में ही महादेव और महाबली का मंदिर है, जहां अर्जी लगाने के बाद फरियादी 21 बार चक्कर लगाते हैं, अपनी मुराद पूरी करने का आग्रह करते हैं। ऐसी मान्यता है कि इस जगह पर धाम की सभी अलौकिक शक्तियां निवास करती हैं। इसी जगह पर तीन संतों की समाधियां बनी हैं जो बागेश्वर सरकार के गुरु हैं। इसके बाद पेशियों का सिलसिला शुरू होता है, जहां मुख्य रूप से मंगलवार और शनिवार को पेशी होती है। यूट्यूब पर bageshwar dham sarkar नाम से चैनल है। इनके चमत्कार वाले वीडियो लाखों में देखे जाते हैं। चमत्कार का वर्णन करते एक वीडियो को तो निन्यानवे लाख बार देखा गया है। अपने एक कार्यक्रम में धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा था कि सब हिंदू एक हो जाओ, पत्थर मारने वालों पर बुलडोजर चलवाओ, कुछ दिन बाद हम भी बुलडोजर खरीदने वाले हैं, अभी पैसे नहीं है वरना हम भी बुलडोजर खरीदेंगे। राम के काज पर सनातनी महात्माओं पर और संतों पर पत्थर चलाने वालों पर हम बुलडोजर चलाएंगे। श्रद्धा मर्डर केस में शास्त्री ने कहा था कि हम चुप नहीं बैठेंगे, हम अपने बेटियों पर अत्याचार नहीं सहेंगे। भारत अकबर का देश नहीं है, भारत सुभाष चंद्र बोस और चंद्रशेखर का देश है, यह साधु सन्यासियों का देश है। उन्होंने यह भी कहा कि हम सनातन के खिलाफ कुछ भी नहीं सुन सकते हैं। एक कार्यक्रम के दौरान धीरेन्द्र शास्त्री ने शिरडी के साईं बाबा के खिलाफ भी टिप्पणियां की थी। उन्होंने कहा था कि कोर्ट ने कहा कि साईं बाबा हिंदू नहीं है, जब हमारे यहाँ 33 करोड़ देवता हैं तो ऐसे में एक चांद मियाँ को पूजने की क्या जरूरत है। इन दिनों बाबा देश को हिंदू राष्ट्र बनाने का संकल्प लेते और संकल्प कराते नजर आ रहे हैं। जिस तरह बाबा की ख्याति बढ़ रही है, जिस तरह बाबा हिंदुत्व की बात कर रहे हैं, इस तरह लोग इन्हें धर्म और राजनीति दोनों से जोड़ करके देख रहे हैं। बाबा के पीछे बड़े संत यानी रामभद्राचार्य जी उतरे हैं, रामदेव उतरे हैं। समाज बाबा के पक्ष और विपक्ष में खड़ा दिख रहा है। इससे बाबा के आगे बढ़ने को रोक पाना बहुत मुश्किल है। इस बार इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे किसी नए सवाल पर नए ढंग से बात करने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।